हेलो दोस्तों, मैं हर्षिता और आप देख रहे हैं Twins my world. अभी हाल ही फ़िलहाल 5 जून 2020 को एक चंद्र ग्रहण बीता है, लेकिन इसी मंथ में 21 तारीख को एक और ग्रहण लगने वाला है जो कि सूर्य ग्रहण होगा। तो उसके बारे में कंप्लीट जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। तो जो भी गर्भवती स्त्रियां हैं जो कि मन ही मन थोड़ी सी घबरा जाती हैं अगर किसी तरह का ग्रहण होता है, तो प्लीज़ मत घबराइए। आपको क्या करना है और आपको क्या नहीं करना है इस वीडियो में आपको कंप्लीट जानकारी देने की कोशिश करूंगी। और अगर मान लीजिए कि आपसे किसी तरह की चूक हो जाती है तो उसके लिए भी एक रामबाण नुस्खा कहिए, उपाय कहिए, जिससे कि आप बेफिक्र होइए, घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, कुछ भी बुरा नहीं होगा। तो आइए जान लेते हैं कि ये सूर्य ग्रहण कब लगने वाला है, इसका सूतक समय क्या है, सब कुछ डिटेल इस वीडियो में डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहले इसका सूतक एक दिन पहले यानी कि 20 जून 2020 को ही लगने वाला है, जो कि रात में नौ बज के सोलह मिनट से लगेगा और अगले दिन सुबह में संडे के दिन नौ बज के पंद्रह मिनट से ये स्टार्ट हो जाएगा और एंड होगा तीन बजकर चार मिनट में। इसका मतलब ये जो कंप्लीट अवधि है वो है कंप्लीट पाँच घंटे अड़तालीस मिनट की कंप्लीट अवधि है और इस दौरान आपको विशेष सावधानी रखनी पड़ेगी। लेकिन गर्भवती स्त्रियां सूतक काल से ही कुछ परहेज करें तो वो बेहतर होगा। तो सबसे पहले अगर मैं आपको बात बताऊं कि जो गर्भवती स्त्रियां हैं उनको क्या करना है और उनको क्या नहीं है, क्या उनके लिए वर्जित है। सबसे पहली चीज़, उनको इस दौरान पे खाना पीना नहीं होता है, ना ही खाने पीने जैसी प्रक्रिया करनी होती है। लेकिन बात ये आती है कि अगर आप सूतक काल से ही अगर नहीं खाइएगा पीजिएगा तो आपके बच्चे के ऊपर काफ़ी बुरा असर पड़ सकता है। तो इसलिए इस चीज़ को थोड़ा सा आप साइड करके आप अपने बच्चे के बारे में सोचिए कि इस समय आप खा पी सकती हैं। लेकिन अगर उपाय के तौर पे अगर आप कुछ करना चाहती हैं तो अपने खाने पीने की वस्तुओं में सूतक काल लगने के समय से ही तुलसी पत्तियां सारे खाने पीने की चीज़ों पर ज़रूर रखें, चाहे वो पीने का पानी ही क्यों ना हो, आपको तुलसी पत्ता ज़रूर रखना है। इसे देखिए होता क्या है कि ऐसी मान्यता है कि जितने भी जो बुरी तरह की रेज निकलती हैं, जो बुरा एक वाइब्स निकलता है, वो सब कुछ ख़त्म हो जाता है। लेकिन बुरा वाइब्स से ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है कि उस समय अल्ट्रावायलेट रेज इतनी ज़्यादा हावी होती हैं, जब सूर्य ग्रहण या चंद्र ग्रहण होता है तो खाने पीने की वस्तुएं दूषित हो जाती हैं, इसलिए इसके पीछे का लॉजिक ये है। और देखिए लोगों का ये भी मानना है कि आपको ग्रहण के समय बाहर नहीं निकलना है, आपको उसकी छाया को नहीं देखना है, तो हो सके तो आप एक रूम में बंद हो जाइए, खिड़की दरवाजे भी बंद कर लीजिए। अगर जहाँ से आपके खिड़की से रोशनी आती है बाहर की, तो वो सब रोशनी को आपको फेस नहीं करना है। तो बेहतर है कि आप एक कमरे में थोड़ा सा बाहर की चीज़ें थोड़े से अवॉइड कर लीजिए। लेकिन इसमें भी बहुत सारे कंडीशन ये भी होते हैं कि अगर आपको मान लीजिए किसी तरह की इमरजेंसी हो जाती है तो आप उस वक्त क्या करिएगा। तो देखिए, रूल रेगुलेशन या जो भी उपाय हैं, मान्यताएं हैं, वो हमारे लिए होती हैं, हमारे बड़े लोग बोलते हैं और उनकी इच्छा के लिए हम लोग ये सारी चीज़ें करते हैं। लेकिन अगर मान लीजिए किसी तरह की इमरजेंसी हो जाती है तो उस इमरजेंसी के टाइम पे आप बाहर जा सकते हैं, कुछ भी हर्ज नहीं होगा। कोशिश करिए कि अगर आपको इमरजेंसी में बाहर निकलना ही पड़ा तो आप अपनी आप को पूरी तरह से ढक कर निकले। और आप लोग तो जैसे मान लीजिए कि जो लेडीज़ शहर में रहती हैं उनके साथ इतनी प्रॉब्लम नहीं होती है, बाथरूम वगैरह भी घर में ही होता है तो वो आराम से जा सकती हैं, आ सकती हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जो स्त्रियां गाँव में रहती हैं, जनरली गाँव में बाथरूम दूर बनाया जाता है घर से, जैसे कि पास में ही रहता है लेकिन आंगन के बाहर होता है, तो उनको थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। तो कोशिश ये करिए कि आपको वॉशरूम जाना अभी मतलब इस जो ड्यूरेशन है इसमें ज़रूरत ही ना पड़े। लेकिन ऑब्वियस ही बात है कि प्रेगनेंसी है तो बाथरूम वगैरह जाना पड़ ही सकता है। तो इस केस में भी आप अपने आप को पूरी तरह से ढक लें, कोई दिक्कत नहीं है, आप आराम से वॉशरूम जा सकते हैं। और अगर देखिए खाने पीने की इच्छा करें तो जैसे मैंने बताया था कि तुलसी का पत्ता को आप पहले ही रख लीजिए, आप उस समय देखिए अवॉइड कर सकते हैं, लेकिन सूतक काल से लेके एकदम एंड होने तक आप भूखे नहीं रह सकते हैं, क्योंकि इस समय आपका फास्टिंग में रहना आपके और आपके बच्चे दोनों के लिए नुकसानदायक हो सकता है। तो होप आप ये सारी चीज़ें समझ रहे हैं। और ये भी कहा जाता है कि ग्रहण ख़त्म होने के बाद आपको स्नान करना होता है। तो देखिए चंद्र ग्रहण के समय में तो बहुत रात हो गई थी तो रात में कोई नहीं नहाता, लेकिन अभी जो सूर्य ग्रहण की जो टाइमिंग है वो है दोपहर के तीन साढ़े तीन बज के चार मिनट, यानी कि दोपहर का समय है। तो अगर आप चाहो तो नहा भी सकते हैं, आपकी अपनी मर्ज़ी, आपको अच्छा लगता है तो आप नहाइए, नहीं तो ऐसा कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं होता है। और रही बात कि बहुत लोगों का ये भी कहना होता है कि इस समय बुरी शक्तियां हावी हो जाती हैं। बुरी शक्तियों का तो मैं नहीं जानती, बुरी शक्तियां हावी नहीं होती हैं, बल्कि अल्ट्रा वायलेट रेज और हार्मफुल रेज इतने ज़्यादा होते हैं कि जिससे ये मान्यता होती है कि बुरी शक्तियां हावी होती हैं, बट इसका सीधा सीधा साइंस से कोई कनेक्शन नहीं है। अगर आप चाहते हैं तो आप अपने भगवान का ध्यान करिए, और देखिए भगवान का ध्यान करने में कोई हर्ज नहीं है, वो हमारी सबकी रक्षा करते हैं। इसलिए आप अपने जिस भी भगवान को मानते हैं, आपके कोई भी भगवान है, आप उनको दिल से याद करिए। आप अपने बच्चे के लिए और अपने लिए सुखद प्रेगनेंसी, सुखद डिलीवरी की कामना ज़रूर करें। और रही बात, अगर आप कुछ उपाय में अगर करना चाहते हैं, मान लीजिए कि आपको इस तरह की भूल हो गई, आप बहुत लोगों का ये भी मानना होता है कि आप लेट नहीं सकते हैं, आप बैठ नहीं सकते हैं, लेकिन आप इमेजिन करिए कि प्रेगनेंसी में कोई इतनी देर तक खड़े क्यों रहेगा। और जो आंटियां, जैसे कि जो लोग सास हैं या माँ हैं, अंकल आंटी, जो भी मेरी बातें सुन रहे हैं, तो प्लीज़ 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 अपनी बहुओं को, अपनी बेटियों को अपने इतने ज़्यादा प्रेशर्स आप मत दीजिए, क्योंकि देखिए ये प्रेगनेंसी का टाइम होता है, ज़्यादा से ज़्यादा आपको देखिए खड़े रहने की भी एक लिमिट होती है, तो उस ड्यूरेशन में ही आपको थोड़ा सा आप खड़े रहिए, वॉक करिए, चलेगा, लेकिन कंप्लीट सूतक काल से लेके वहाँ तक आपको खड़े नहीं रहना है। आप आराम से लेट सकते हैं, बैठ सकते हैं, करवट करवट भी कर सकते हैं, इसमें कुछ भी हर्ज नहीं है। आप अपने कंफर्टेबिलिटी का हिसाब ज़रूर रखें, क्योंकि देखिए अगर आप कंफर्टेबल रहेंगे तो आपकी प्रेगनेंसी में कोई अदर कॉम्प्लिकेशंस नहीं आएगी। नहीं तो पता चलेगा कि आप सूर्य ग्रहण और ये सब के चक्कर में पड़ गए और आप अपनी कुछ नुकसान न कर दो। तो ये सारी चीज़ें अंधविश्वास और इसको बहुत ज़्यादा भी नहीं मानना है। कुछ रूल रेगुलेशंस फॉलो करिए और घबराए बिना आप इस तरह के उपाय करिए, लेकिन अपनी कंफर्टेबिलिटी को ध्यान में रखते हुए। और अगर मान लीजिए कि आपसे किसी तरह की भूल हो जाती है, आपकी माँ या सासू माँ आपको डांटने लगती हैं, तो आप ये सब चीज़ छोड़िए, भगवान पे भरोसा रखिए और अपने हाइट के अकॉर्डिंग, जितनी भी आपकी हाइट है उसके अकॉर्डिंग एक धागा सर से लेके पाँव तक नाप लीजिए और उसको आप सेलो टेप से खड़ा कर लीजिए। जिस समय ग्रहण स्टार्ट होता है उसके आधे घंटे पहले ही ये काम आप करके रख लीजिए। तो एक सिंबल होता है कि आपके बिहाफ में वो धागा खड़ा है, या फिर आप धागा भी रख सकते हैं या फिर एक डंडा रख सकते हैं जो कि स्टैंडिंग पोजीशन में हो। ये सिंबॉलिक माना जाता है कि आप नहीं बल्कि आपके बिहाफ में वो खड़ा है। तो जिससे कि आपकी जो भी, देखिए मेरे खुद के प्रेगनेंसी के समय 2 या 3 ग्रहण आए थे और मैंने ये कंप्लीट ये चीज़ फॉलो की है और अभी भी मेरे दीवार पे वो धागा लटका हुआ है और भगवान के दया से मेरे दोनों बच्चे स्वस्थ हैं और मुझे पूरा विश्वास है अपने भगवान के ऊपर। सेम इसी तरह का विश्वास आपको अपने भगवान के ऊपर दिखाना है। तो ये कंप्लीट जानकारी मुझे लगता है कि गर्भवती स्त्रियों को मिली होगी और मेरी जो जानकारी अगर आपको थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगी तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक फैलाइए, क्योंकि ऐसी भी मानसिकता के लोग यहाँ पर मौजूद हैं जो कि अपनी बहुओं को, जो कि अपनी बेटियों को इतना ज़्यादा प्रेशराइज़ करते हैं इन सारी चीज़ों के लिए। तो प्लीज़ उनकी आंखें खोलने की ज़रूरत है, उनको भी ये वीडियो ज़रूर फॉरवर्ड करें। अगर वीडियो बहुत अच्छा लगा, पसंद आया तो एक बार इसे लाइक ज़रूर करिएगा, दोस्तों के साथ शेयर करिए और हाँ, चैनल पसंद आ रहा है तो एक बार चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। आपको pregnancy related, health issues related आपको बहुत सारे अच्छे अच्छे वीडियोस ज़रूर मिलेंगे। तो thank you so much for watching Twins My World.